इस वक्त जो है, जो अवैध निर्माण थे, जो अवैध दुकानें बनी हुई थी, उन्हें बुलडोजर के जरिए गिराया जा रहा है।
ये मेडिकल की दुकानें थी जो अवैध तरीके से ठीक पहाड़ी के नीचे बनाई गई थी, उनको बुलडोजर ने यहाँ पर ध्वस्त कर दिया है।
मेरे ठीक पीछे जो मेडिकल की दुकान है उन्हें तोड़ा जा रहा है। ये देखिए पूरी छत एक बार में गिर गई।
जो आगे शेड निकला हुआ है इसे देखिए, अतीफ खाद बीज भंडार यहाँ लिखा हुआ और इसको इस तरीके से डिमोलिश कर दिया गया।
कि जैसे उत्तर प्रदेश में हो रहा है, योगी मॉडल एक्शन यहीं पे होना चाहिए, बुलडोजर चलना चाहिए।
देखो, जैसी करोगे ऐसे ही भरोगे।
जैसे उत्तर प्रदेश में हो रहा है ऐसे यहाँ पे होना चाहिए और मतलब चलनी चाहिए बुलडोजर।
बुलडोजर चलने मतलब गलत नहीं चलना चाहिए, सही चलना चाहिए।
Nuh को हिंसा की आग में जलाने वालों का फुल एंड फाइनल इलाज हो रहा है। उन्माद की पट्टी आंखों पर बांधकर भीड़ की शक्ल लेकर हैवान बने एक एक चेहरे से नकाब हटाया जा रहा है। भीड़ की आड़ में, भीड़ के पीछे छिपे और भीड़ का हिस्सा बने दंगाइयों पर ताबड़तोड़ एक्शन हो रहा है। वो एक्शन जिसकी दरकार थी, वो एक्शन जिसकी मांग Nuh और mewat के बेगुनाह लोग कर रहे थे, वो एक्शन जिसे कहा जाता है the Yogi action. Nuh में bulldozer action शुरू हो गया है। Nuh के शिव मंदिर के आसपास तमाम अवैध ठिकानों में प्रशासन की टीम बुलडोजर लेकर पहुंची और कई अवैध ठिकानों को गिराया गया। Nuh में और कहां बुलडोजर चले, Nuh के शैतानों पर और क्या क्या शिकंजा कसा, इसकी पूरी रिपोर्ट आपको दिखाएंगे। पहले इकतीस जुलाई को हुई हिंसा में कितना नुकसान हुआ उस पर एक नजर डालिए। Nuh की हिंसा में चार लोगों की मौत हुई, तकरीबन साठ घायल हुए, एक सौ बीस गाड़ियों को आग के हवाले किया गया, कई दुकानों में आग लगाई गई और लूट की वारदात हुई। पर जैसा कि योगी का बुलडोजर मॉडल कहता है, उपद्रवियों ने जो नुकसान किया उसकी भरपाई उपद्रवियों से ही की जाएगी और तुरंत इसका फुल एंड फाइनल किया जाएगा। इसी मॉडल पर चलते हुए हरियाणा के Nuh में जिन जिन इलाकों में हिंसा भड़की, जहां जहां से उपद्रवियों को मदद पहुंचाई गई, उन तमाम अवैध ठिकानों पर bulldozer action शुरू हो गया।
Times now Navbharat के चार रिपोर्टर ग्राउंड पर पूरे दिन मौजूद रहे, पल पल की डिटेल बताते रहे। सबसे पहले सुबह दस बजे Nuh के शिव मंदिर जाने के रास्ते पर अवैध दुकानों पर बुलडोजर की कार्रवाई की गई। ये वही रास्ता है जहां से होते हुए इकतीस जुलाई को उपद्रवी गुजरे थे।
जिस महादेव मंदिर में कलश यात्रा निकली थी, नलेश्वर महादेव मंदिर में, जहां पर दंगाइयों ने उपद्रवी जो वहां पर पहुंचे थे, दंगाई पहुंचे थे, उपद्रव मचाया था, उसके आसपास तकरीबन दो से तीन किलोमीटर दूर ये पच्चीस से तीस दुकानें हैं जिन सबको अभी ढाया जा रहा है bulldozer action के जरिए। और ये तमाम जो दुकानें यहाँ पर हैं अवैध तरीके से बनाई गई थी, इन्हें अवैध बताया गया है। जरा मैं और आगे आऊं अपने विजय आमल के साथ तो आपको दिखाती हूँ। ये देखिए जिन पर एक्शन हो चुका है, ये तमाम रेडिया थी। ये मेडिकल कॉलेज है यहाँ का, जिसे आप देख सकते हैं, Shaheed Hasan Khan Mewati government medical college. और यहाँ करके जरा आप आगे अगर आते हैं मेरे साथ तो देखिए ये तमाम जो दुकानें थी इन सबको अभी ध्वस्त कर दिया गया। इसमें ज्यादातर मेडिकल की दुकानें थी। मेरे पीछे आप देखिए कैसे bulldozer action इस वक्त चल रहा है। मेरे ठीक पीछे जो मेडिकल की दुकान है उन्हें तोड़ा जा रहा है। ये देखिए पूरी छत एक बार में गिर गई, पूरी छत एक बार में गिर गई और इसे इसे गिरा दिया गया है। ये मेडिकल कॉलेज, ये देखिए कितनी तेजी के साथ इस वक्त bulldozer action हो रहा है, तमाम दुकानों को गिराया जा रहा है।
दोपहर डेढ़ बजे Nuh के नल्लड़ चौक पर अवैध दुकानों पर प्रशासन का bulldozer action शुरू हुआ। पूरे इलाके में अवैध अतिक्रमण पर पिछले तीन दिन से कार्रवाई चल रही है।
Nuh में जिस तरीके से हिंसा हुई, आज पांचवा दिन है और अब कार्रवाई होती हुई दिख रही है। जो bulldozer action है वो शुरू हो चुका है। लगातार तीन दिन से जो बुलडोजर की कार्रवाई है वो अलग अलग जगहों पे देखने को मिली है। आज देखिए वापस एक बार फिर जो नल्हड़ चौक है, यहाँ पे जितने भी अवैध दुकान बने हुए थे, जो रोड के साइड में निकले हुए थे, उन सभी दुकानों को यहाँ पे तोड़ने का काम शुरू हो चुका है। देखिए यहाँ पे जो bulldozer action है वो आपको होता हुआ दिखाई देगा। जो आगे शेड निकला हुआ है इसे देखिए, अतीफ खाद बीज भंडार यहाँ लिखा हुआ है और इसको इस तरीके से डिमोलिश कर दिया गया, इसे ढा दिया गया, तोड़ दिया गया।
Nuh को नफरत ने जलाया ये तय है। Nuh को साजिशन उन्मादी आग की भट्टी में झोंका गया ये भी तय है। जिस जगह हिंसा की शुरुआत हुई ये पूरी सड़क उसी इलाके को जाती है। ये सड़क उस पहाड़ी के ठीक पास है जिस पहाड़ी की आड़ लेकर उपद्रवियों ने हिंसा भड़काई थी। पुलिस सूत्रों की माने तो इस इलाके की दुकानों से भी उपद्रवियों को मदद पहुंचाई गई। अब इन अवैध दुकानों पर योगी वाला एक्शन लिया जा रहा है।
Nuh में bulldozer action लगातार जारी है। आज भी Nuh में जो अवैध निर्माण है उसे हटाने की कवायद लगातार की जा रही है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से इस वक्त जो है जो अवैध निर्माण थे, जो अवैध दुकानें बनी हुई थी, उन्हें बुलडोजर के जरिए गिराया जा रहा है। तस्वीरों में हम आपको दिखाएंगे कि इस वक्त किस तरीके से एक साथ तीन तीन बुलडोजर, बुलडोजर नंबर एक, बुलडोजर नंबर दो और बुलडोजर नंबर तीन, ये तीनों बुलडोजर एक साथ यहाँ पर जो अवैध निर्माण थे, जो अवैध दुकानें बनी हुई थी, उन्हें हटाने की कोशिश लगातार जारी है। और
जिनकी अवैध दुकानों पर बुलडोजर की कार्रवाई हुई, उनका आरोप है कि कार्रवाई करने से पहले उन्हें कोई नोटिस नहीं दिया गया।
आपसे हम जानना चाहेंगे, ये आपका दुकान है तो यहाँ पर भी बुलडोजर से अभी देख रहा हूँ काफी सामान है, आप लोगों ने हटाया नहीं।
यस। अरे तो आज ही बताया तो हटाते कैसे, मतलब बताना तो चाहिए था कुछ दिन पहले। उन्होंने कुछ दिन पहले बताया नहीं तो हमने हटाया नहीं।
एक चीज जानना चाहेंगे, जो हिंसा हुई उससे आपको जो हिंसा हुई उसका कोई लेना देना
नहीं? हमारा तो हम तो मेडिकल कॉलेज में काम करने वाले हैं, लेकिन यहाँ पर हमारा एक भांजा था, वो चश्मे का काम करता था, तो दंगों में जो छुट्टियाँ थी दो दिन की, तो वो घर चला गया, तो उसके बाद में वो आ नहीं पाया है अभी तक। तो अभी कॉल आया था कि ऐसे ऐसे यहाँ पर दुकानें टूट रही हैं तो सामान निकलवा दो।
पर Nuh की जनता चाहती है कि उपद्रवियों पर वही एक्शन हो जो यूपी में होता है। हरियाणा में योगी मॉडल की गूंज किस तरह सुनाई दी, वो भी आपको दिखाते हैं।
दंगाइयों ने जैसे उत्पात मचाया, आप सब उस वक्त फंस गई थी, क्या कहेंगी?
हम तो यही चाहते हैं कि जैसे उत्तर प्रदेश में हो रहा है योगी मॉडल एक्शन यहीं पे होना चाहिए, बुलडोजर चलना चाहिए, और नहीं चला जहाँ पे वहीं पे भी चलना चाहिए। जो नाजायज बना रखे हुए हैं वो बुलडोजर चले और यहाँ पे उन्हें तोड़े, और जिन्होंने उपद्रव मचाया उनको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए, चाहे हिंदू हो या मुसलमान हो।
देखो, जैसी करोगे ऐसा ही भरोगे, तो बुलडोजर जहाँ है, जहाँ चलनी है वहीं चलनी चाहिए।
आपको क्या लगता है योगी मॉडल बेहतर है?
जैसे उत्तर प्रदेश में हो रहा है ऐसे यहाँ पे होना चाहिए और मतलब चलनी चाहिए बुलडोजर।
जैसे वहाँ शांत है वहाँ के माहौल में, यहाँ भी ऐसी शांति होनी चाहिए, क्योंकि वहाँ योगी आया पड़ा है तो वहाँ तो बहुत शांत है माहौल, सारा शांत है, योगी ने बिल्कुल शांत कर रखा है। तो हम तो ये चाहें कि यहाँ भी सब शांत रहें और माई बहन सब मिल के रहें।
मुस्लिम महिला भी है जो पड़ोसी, अगर वो भी कुछ बोलना चाहें, आपको भी लगता है एक्शन होना चाहिए दंगाइयों के खिलाफ?
चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, मतलब कुछ प्यार से रहना चाहिए।
तो एक्शन जैसे हो रहा है, जो दंगाई है जिन्होंने नुकसान पहुंचाया उनके ऊपर ऐसे एक्शन होना चाहिए?
जायज मतलब फैसला होना चाहिए सबके, चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो। बुलडोजर चले मतलब गलत नहीं चलना चाहिए, सही चलना चाहिए।
इकतीस जुलाई का दिन शायद ही Nuh के लोग कभी भूल पाएंगे। हिंसा को पांच दिन बीत चुके हैं और उसके निशान अब भी बिल्कुल ताजा हैं। जिस तरह हिंसा फैली, दुकानों मकानों गाड़ियों में आग लगाई, उसने पुलिस प्रशासन के सामने कई सवाल खड़े किए। पहला सवाल, आखिर कैसे इतनी बड़ी संख्या में भीड़ इकट्ठा हो गई? भीड़ के पास पहले से लाठी, डंडे, पेट्रोल बम और बंदूकें कैसे थी? क्या कलश यात्रा निकलने से पहले ही हिंसा की स्क्रिप्ट लिख ली गई थी? हिंसा में दुकानों को चुन चुनकर टारगेट क्यों किया गया? हिंसा की भनक ना लगना क्या इंटेलिजेंस फेलियर नहीं? इन सारे सवालों का जवाब ढूंढने में तमाम एजेंसियां लगी। नलहड़ के प्राचीन शिव मंदिर जाने के रास्ते पर जहां हिंसा के दिन कई गाड़ियों को आग लगा दी गई, वहां जांच के लिए फॉरेंसिक टीम पहुंची। एक एक सबूत, एक एक साक्ष्य इकट्ठा किए गए।
इकतीस तारीख को जो सांप्रदायिक हिंसा की घटना घटी थी, उसके बाद जो फॉरेंसिक की टीम है आज नलहर शिव मंदिर के पास पहुंची है। ये पूरा का पूरा इलाका जो सड़कें काली हुई दिखाई दे रही हैं, इन सड़कों के ऊपर जितनी भी गाड़ियां थीं सब में आग लगा दी गई थी। जो दंगाई थे उन्होंने जमकर हुड़दंग मचाया और अब देखिए जो फॉरेंसिक की टीम है वो यहाँ पर आई हुई है, एविडेंस इकट्ठा कर रही है ताकि जितने भी लोग इस सांप्रदायिक हिंसा में दंगा करने में इन्वॉल्व हैं उनके खिलाफ जो है सबूत इकट्ठा किया जा सके। टीम जो है वो आकर यहाँ पर एविडेंस इकट्ठा कर रही है ताकि जितने भी सबूत हैं उनको यहाँ पर अच्छी तरीके से इकट्ठा किया जाए और जब इन्वेस्टिगेशन होगा और तमाम जो लोग होंगे वो पत्थर कहाँ से आए, कौन कौन से वेपन्स इस्तेमाल किए गए, किस तरीके का रूट रहा होगा, ये तमाम चीज़ें जो है ये जांच टीम यहाँ पर इकट्ठा कर रही है।
एफ एस एल की स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम ने प्राचीन नलेश्वर शिव मंदिर में जांच शुरू कर दी। यहां से एफ एस एल की टीम को गोलियों के छर्रे बरामद हुए, जिससे यह साफ होता है मंदिर परिसर में फायरिंग हुई।
एफ एस एल की टीम पिछले एक घंटे से नलहर शिव मंदिर के परिसर के अंदर ही है और एक एक करके जो सबूत है वो यहाँ से इकट्ठा करी। ये पूरा का पूरा जो मंदिर है वो तीनों तरफ पहाड़ियों से घिरा हुआ है और आप अधिकारियों को देखिए, जो अधिकारी हैं जो मंदिर की दीवारें हैं उनके पास जाकर देख रहे हैं कि किस तरीके से इकतीस तारीख को मंजर रहा होगा और क्या कुछ सबूत जो है वो यहाँ से इकट्ठा कर सकते हैं। दूसरी तरफ आपको तस्वीरें दिखाता हूँ कि एक टीम जो है वो मंदिर परिसर के अंदर अभी भी मौजूद है और ये नलहर का शिव मंदिर है Nuh इलाके में और तीनों तरफ जो है ये पहाड़ियों से घिरा हुआ है। अगर इकतीस तारीख की अगर आपको तस्वीरें याद होंगी तो आपने देखा होगा कि इन्हीं पहाड़ियों के ऊपर से जो है वो पत्थरबाजी की जाती है और कुछ फायर जो है वो ओपन मन ओपन किए जाते हैं मंदिर की तरफ। और उसके बाद आज छठवां दिन है और एफ एस एल की टीम जो है वो यहाँ पर पहुंची है। आप देखिए।
Nuh में हुई हिंसा के प्री प्लान्ड होने की कई वजह नजर आती हैं। Nuh में हिंसा सिर्फ एक जगह नहीं बल्कि पूरे जिले के अलग अलग इलाकों में हुई। नलहड़ चौक जहां सबसे ज्यादा हिंसा हुई, वहां से बीस किलोमीटर की दूरी पर बड़कली चौक से भी हिंसा की वैसी ही तस्वीरें सामने आई। यहां भी दुकानों को आग के हवाले किया गया, तोड़फोड़ हुई, पेट्रोल बम चलाने की खबरें मिली।
हम इस वक्त Nuh के बड़कली चौक पर मौजूद हैं। यहाँ हम इसलिए आए हैं, ये जो वहाँ जो चौराहा है जहाँ पर पुलिस की चौकी को फूंका गया था उससे तकरीबन बीस किलोमीटर दूर है। और देखिए उपद्रवियों ने यहाँ तक इतनी दूर तक जो दंगा मचाया, उत्पात मचाया, उसके जो निशानी और जो तबाही के निशान है वो इस वक्त भी यहाँ पर देखे जा सकते हैं। ये एक तेल का मिल था, तेल का मिल जिसमें कि मस्टर्ड ऑयल रखे हुए थे कनस्तर में भर के। और आप देखिए जरा तमाम जो उसके तेल के बड़े बड़े डब्बे हैं वो सब फेंके हुए हैं, क्योंकि सब कुछ जलाकर इन उपद्रवियों ने राख कर दिया है। मिल के अंदर की तस्वीरें भी अगर आपको दिखाऊं, एक लाइन से ये तीन से चार दुकानें हैं जिन सब को पूरी तरीके से जला दिया गया है। Nuh की ये दुकान जरा इसको भी देखिए, पूरी तरीके से जलाकर खाक कर दिया। अब यहाँ पर सिर्फ जो जले हुए निशान है वही बाकी है। ये ऑटो पार्ट्स की दुकान थी, इस दुकान का नाम है सोनू ऑटो पार्ट्स। और जरा देखिए अगर अंदर चले हम, अनुज, तो ये बहुत ही ज्यादा जल, इसको पूरी तरीके से नुकसान पहुंचाया गया, यानी पहले पूरा तोड़ा गया इस दुकान को बाकायदा।
पूरी तरह से जल कह सकती है कि दुकान को ख़त्म कर दिया गया है, पूरी तरीके से दुकान को खाक कर दिया गया है। और जाहिर तौर पर जिस वक्त हिंसा हुई, हमारी जो इन दुकानों के मालिक थे उनसे भी हमारी बात हुई थी, तो उनका साफ तौर पर यह कहना था कि उपद्रवी इतनी ज़्यादा संख्या में थे कि उस समय उन्होंने अपनी जान बचानी पहले प्रायोरिटी दी और इसी वजह से जैसे ही उपद्रवी आए ये लोग अपनी जान बचाकर यहाँ से निकल गए। लेकिन उपद्रवी जो हैं वो लगातार हिंसा करते रहे।
तस्वीरों से साफ है कैसे चुन चुन कर एक समुदाय की दुकानों को टारगेट किया गया, कैसे प्लानिंग के तहत पहले हथियार इकट्ठा किए गए, फिर बड़कली चौक में उत्पात मचाया गया।
जिस तरीके से ये बात सामने आई कि बाकायदा सेलेक्ट कर उनके द्वारा किया गया कि किन दुकानों को आग के हवाले करना है, क्योंकि अगर इस पूरे मार्केट
हम देख भी पा रहे हैं कि चुन चुन कर वैसी दुकानें टारगेट की गई हैं जो दूसरे समुदाय की हैं।
ये बिल्कुल आ, कहा जा सकता है कि बाकायदा टारगेटेड दुकानें थी जिनमें ये तोड़फोड़ की गई। और चौराहे पर भी देखा जा सकता है कि कैसे यहाँ पर भी गाड़ियों को आग के हवाले किया गया था, बाकायदा जो पुलिस पिकेट थी उनको तोड़ा गया था और पथराव, जमकर पथराव किए गए थे। हालांकि अभी इस वक्त यहाँ से वो तमाम चीज़ें हटा दी गई हैं, लेकिन जिस वक्त हिंसा हुई उसके बाद यहाँ पर जमकर पत्थर चलाए गए थे, सब बोतलें तोड़ी गई थी। और जिस तरीके से जांच में ये बात सामने आई कि बोतलें बाकायदा इकट्ठा की गई थी, कबाड़ के दुकानों से इकट्ठा की गई थी और पेट्रोल तक के निशान मिले हैं कि कैसे बोतलों में पेट्रोल भरकर टारगेट किया गया था।
यानी सब कुछ प्री प्लान्ड किया गया था, उसके बाद ये जो उपद्रव हुआ उसके लिए पहले से तैयारियां कर ली गई थी।
ये बिल्कुल।
उपद्रवी तो अपनी हिंसा करके लौट गए, लेकिन सबसे ज्यादा अगर किसी का नुकसान हुआ तो वो है गरीब का। बड़कली चौक में अपनी दुकान चलाने वाले फरीद हिंसा के पांच दिन बाद अपनी दुकान देखने लौटे। जब लौटे तो दुकान की हालत देखकर उनकी आंखों में आंसू आ गए।
किस चीज की दुकान थी आपकी?
मेरी जनाब किराने की दुकान थी, पान बीड़ी सिगरेट की दुकान थी, ठंडा वगैरह की दुकान थी। तो मेरी ये दुकान में सामान भरा, सर सारा सामान लूट लिया गया, ताला तोड़ दिया गया।
दुकान पूरा सब सामान लूट लिया गया।
चालीस साल हो गई हमारे यहाँ दुकान हो तो चार है जी।
आप फिर से कैसे आप शुरुआत करें? अब फिर से कैसे आप इसको,
अब पता है कि किसी रिश्तेदार वगैरह से ले लाएंगे पैसे, किसी यार दोस्त से पैसे लेंगे, जब शुरू करेंगे हमारे पास कुछ खाने के लिए नहीं रहा।
कितना नुकसान करीब आपका हुआ है?
पाँच छः लाख का नुकसान हुआ जी, पाँच छः लाख रुपए का नुकसान हुआ हमारे यहाँ। हमारे पास कुछ रहा ही नहीं, क्या करें हम अब।
फरीद ने यह भी बताया कैसे हिंसा में चुन चुन कर हिंदुओं की दुकानों को टारगेट किया गया।
हमारा सारा सामान खींच करके जला दिया गया और हमको मारने की कोशिश करी गई, लेकिन हम तो भाग गए।
ये आपके बगल में जो दुकान थी वो
की दुकान थी, इसका कुछ ना हुआ। वह परली तरफ हमारे हिंदू भाइयों की दुकान थी, उसको जला दिया गया है। उनका फ्रिज ये पड़ा, ये यहाँ खड़ा था, उनकी बुरी हालत कर दी है।
Farid की दुकान और फरीद जैसे सैकड़ों गरीबों की दुकानों को नुकसान क्यों पहुंचाया गया? क्यों Nuh को नफरत की आग में झोंका गया? इसका पता लगाने जब हमारी टीम अपने सवालों के साथ पहुंची तो हमें तो जवाब देने वाला कोई शख्स नहीं मिला। मिले तो बंद दरवाजे, उन पर जड़े ताले।
हम अब आ गए हैं महादेव मंदिर जो है, नलेश्वर महादेव मंदिर, उससे तकरीबन एक से डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर, जहां पर कई मकानों में अनुज ताला जड़ा हुआ है। ये देखिए जरा और बताइए जरा इसके बारे में दर्शकों को।
जी बिल्कुल, ये आ, कहा जा सकता है महादेव मंदिर से करीब डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर ये पूरा गांव है, जहां पर कई ऐसी दुकान मकान आपको मिल जाएंगे, कई कई ऐसे घर आपको मिल जाएंगे जहां बाकायदा इसी तरीके से ताला जड़ा हुआ है। जाहिर तौर पर जिस तरीके से इस उपद्रव के बाद पुलिस मामले की तफ्तीश कर रही है, तमाम जगहों पर छापेमारी की जा रही है, इस बाबत ये बात सामने आई है कि कई लोग अपने घरों पर ताला लगाकर फरार हैं, घर से गायब हैं। पुलिस के डर से कई जगहों पे इसी तरीके से ताले आपको,
बिल्कुल। और ये देखिए यहाँ पर भी अगर हमारे विजय आमिल आपको दिखा पाए तो ये देखिए यहाँ इस घर में अगर जो आगे चलते चलते हम दूसरे मकान की तरफ आ गए हैं, हालांकि ये ताला टूटा हुआ है लेकिन यहाँ पर भी बाहर से कुंडी बंद है और ये ताला लगा हुआ है। इसके अलावा और आगे हमारे आते हैं तो देखिए ये भी घर है, ये भी घर है, यहाँ पर भी ताला लटका हुआ है। तो ये जो पूरे एक लाइन में जो जितने भी घर बने हुए हैं जो महादेव मंदिर के आसपास हैं, उन तमाम घरों में देखिए अब लोग यहाँ से गायब हो गए हैं और बहुत सारे लोगों ने अपने कमरे भी खाली कर दिए हैं, ऐसा भी दिख रहा है। अगर खिड़की के अंदर से हम दिखा पाए आमिल अगर आपको, तो देखिए जरा ये जो कमरा है ये पूरी तरह से खाली दिखाई दे रहा है। हालांकि इस खिड़की के जो शीशे हैं वो भी टूटे हुए हैं। हो सकता है कि उपद्रव के दौरान यहाँ पर भी उपद्रव हुआ हो और खिड़की के शीशे टूटे हों, लेकिन देखिए जरा फिलहाल ताला बंद है।
घरों के अंदर कोई मौजूद है या नहीं, ये जानने के लिए हमारी टीम ने आवाज लगाकर घर के लोगों को बुलाने की कोशिश भी की, पर जवाब में सिर्फ सन्नाटा।
न सिर्फ ये इधर साइड के ये जितने मकान हैं, बल्कि आगे आप गांव में आगे बढ़ेंगी, गांव के अंदर जाएंगे तो वहां पर भी इसी तरीके से ताला लगने की बात सामने आ रही है।
चलिए मैं पूछती भी जरा हूँ, कोई है? देखिए घर के अंदर अगर आप देखेंगे विजय, अगर आपको दिखा पाएंगे आमिल, तो चारपाई लगी हुई है लेकिन घर पूरी तरीके से खाली है, यानी कि घर के जो लोग हैं वो यहाँ से जा चुके हैं। लेकिन ऐसा देख करके साफ साफ लगता है क्योंकि चारपाई बिछी हुई है, कुछ सामान भी रखा हुआ है, पानी भरा हुआ है, एक जो ड्रम यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है उसमें, इसका मतलब है लोग यहाँ पर थे लेकिन फिलहाल लोग यहाँ से चले गए हैं। यानी उपद्रव होने के तीन से चार दिन के बाद अब इन घरों पर ताला लटका हुआ है, लोग अपने घरों को बाहर से बंद करके यहाँ से जा चुके हैं।
इसमें कोई शक नहीं, Nuh का घाव इतनी आसानी से भरा नहीं जाएगा, मगर नफरत की इस आंधी को हर हाल में रोकना होगा। अमन के दुश्मनों का वही हिसाब होना चाहिए जो कानून सुनिश्चित करता है। Nuh से श्वेता श्रीवास्तव, अनुज मिश्रा, रविकांत राय और अभिषेक राज के साथ bureau report, Times Now Navbharat.